खेसारी लाल यादों पर हुआ धोखा दड़ी का मामला दर्ज। रुपे में लिखवाई थी जिसके लिए उन्होंने उसे 18 लाक रुपे का चेक आने की खेसारी लाल यादों ने मृत्यूंजय पांडे को 18 लाक रुपे का चेक दिया था और कहा था काम पूरा हो जाने के बाद बाकी के पैसे तुम्हें दे दिये जाएंगे अब यहां पर मा रिटर्न कर दिया जाता है 23 जून को जब वो चेक जमा करने जाते हैं चेक को बाउंस करार दिया जाता है बाउंस उसी एवेज में कराया जाता है जब कि बैंक खाते में प्रयाप मनी नहों यानिकि उपर्यूक्त बैलेंस नहों तब चेक को बाउंस करार दिया जाता है या अब बता दे कि खेसारी लाल जादों ने ये कहा है इस पर प्रतिक्रिया भी दी है उनका कहना है कि वो व्यक्ति धोके से अपने भाई की जमीन बेच रहा था इसलिए उसे पैसे नहीं दिए गए जो इसका सही मालिक होगा पैसे उसे दिये जाएंगे लेकिन वो व्यक्ति चंदायादों के नाम पर ये जमीन दर्ज की है उनके नाम की है तो अब पैसे उसे चाहिए अब ये देखना गौर तलब होगा कि पुलिस आगे इसमें कारेवाई क्या करती है क्योंकि उस व्यक्ति ने खेसारी लाल यादों के खिलाफ धोखादड़ी का मामला दर्ज करवाय है और अगर ये मामला सिद्ध होता है तो खेसारी लाल यादों पर कार्यवाई भी हो सकती है बोजपुरी जगत की होट और मसालेदार गौसिप के लिए हमें सब्सक्राइब करना बिल्कुल नभूली